christianity मजहब की जो सेंट्रल पर्सनालिटी है ना, वो है jesus christ. लिहाजा उनके बारे में जानना सबसे ज्यादा जरूरी है। jesus का जन्म हुआ बेथलेहम में in the year 4 BC। Bethlehem दोस्तों जेरूसलम से तकरीबन 10 किलोमीटर के फासले पर एक शहर है। ये जगह उस वक्त रोमन्स के कब्जे में थी। jesus के बारे में सबसे एक्स्ट्राऑर्डिनरी बात यह थी कि वो बगैर बाप के पैदा हुए थे।
दोस्तों ये वीडियो आप पूरा देखिए और सुने। इस वीडियो के अंदर कही बातें सब सही है या नहीं, ये बातें आप कमेंट बॉक्स पर लिखकर जरूर भेजना। क्या jesus के जन्म से पहले मेरी और यूसुफ की शादी हुई थी या नहीं? क्या मेरी की शादी हुई? jesus का जन्म कहाँ हुआ था, क्यों होना था, क्या जरूरी था? जब तक जूस religion है तो फिर jesus का आना क्या जरूरी था? चलिए पहले ये वीडियो की स्टोरी सुनते हैं।
यही वजह है कि उनकी मां को वर्जिन मैरी कहा जाता है। लेकिन यहां पर दोस्तों एक क्लैरिटी देना बहुत ज्यादा जरूरी है। ज्यादातर लोग ये समझते हैं कि वर्जिन मैरी की कभी शादी नहीं हुई। ये बात दुरुस्त नहीं है। उनकी शादी हुई थी जोसेफ से, लेकिन बाइबल के मुताबिक उन्होंने jesus christ को शादी से पहले ही कंसीव कर लिया था। ये पूरा किस्सा समझाने के लिए मैं कोट करूंगा गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू से। jesus के कुछ भाइयों और बहनों का भी जिक्र है न्यू टेस्टामेंट में, जिनका नाम है जेम्स, जोसेफ, साइमन और जूड। जबकि बहनों का जिक्र तो है लेकिन नाम मेंशन नहीं है। अब सवाल यह है कि जब मैरी एक वर्जिन थी तो ये बच्चे कहां से आए? इसके बारे में तीन थ्योरीज पॉपुलर हैं। पहली ये कि ये बच्चे वाकई में मैरी और जोसेफ के थे। दूसरी थ्योरी ये कहती है कि ये बच्चे वर्जिन मैरी की बहन यानी कि Mary the wife of Cleophas के बच्चे थे। और आखिरी थ्योरी ये कहती है कि ये जोसेफ की पिछली शादी से पैदा हुए थे। वो लोग जो परपेचुअल वर्जिनिटी ऑफ मैरी पर ईमान रखते हैं वो पहली थ्योरी को बिल्कुल रिजेक्ट कर देते हैं। परपेचुअल वर्जिनिटी का दोस्तों मतलब यह है कि वर्जिन मैरी ने कभी भी कोई अज़दवाजी ताल्लुक नहीं रखा। She never underwent a sexual intercourse. Catholic church option 2 को मानता है, यानी कि वो बच्चे वर्जिन मैरी की बहन के बच्चे थे।
बाइबल के बारे में ठीक से यदि जानकारी न हो तो इसी तरह दुनिया में सोशल मीडिया के द्वारा भ्रम फैलाया जाता है। jesus सन ऑफ गॉड, वह ईश्वर है। इस दुनिया में आने के लिए उनके पास बहुत सारी योजना है, लेकिन jesus की कुंवारी मरियम के गर्भ के द्वारा पैदा हुआ। बहुत सारे आत्मिक अर्थ इसमें छिपे हुए हैं। हिस्ट्री जानकारी होने से ही सभी बातें कभी समझ नहीं आती है। जूस घराने में जन्म लेना क्या है कारण? jesus के बाद उनके भाई बहन भी पैदा हुए। ये बच्चे मेरी और जोसेफ के द्वारा हुए। jesus का जन्म पवित्र आत्मा के द्वारा हुए, पर उनके बाद जो भी पैदा हुए वह मरियम यूसुफ के द्वारा हुए। और रही दूसरी बात की यूसुफ की एक ही शादी हुई थी और वह केवल मरियम से। समझने की बात यह है कि ये आप और हमारी तरह ही इंसान थे, गोद नहीं। झूठी बातों से दूर रहिए और रोमन कैथोलिक की डॉक्ट्रिन से भी बहुत बहुत दूर रहिए।